नमस्कार दोस्तों, तो बॉलीवुड के मेगा स्टार Salman Khan की फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai को अब रिलीज हुए एक महीने से भी ज्यादा का समय हो चुका है। ऐसे में दोस्तों इस फिल्म को 13 मई को जहां ओवरसीज मार्केट के सिनेमा घरों में और साथ ही साथ इंडिया में ओटीटी प्लेटफॉर्म जी फाइव और जी प्लेक्स पे रिलीज किया गया था, तो वहीं भारत में भी इस फिल्म को सिनेमा घरों में रिलीज किया जाना था, लेकिन देश भर में लगे लॉकडाउन के चलते इस फिल्म को सिर्फ त्रिपुरा के तीन सिनेमा घरों में रिलीज किया गया था, जहां इस फिल्म के आठ दिन तक शो चले और त्रिपुरा के तीन सिनेमा घरों से इस फिल्म ने आठ दिनों में कमाई की थी तिरसठ हजार दो सौ अड़तालीस रुपए। वहीं इसके बाद दोस्तों त्रिपुरा में भी लॉकडाउन लग गया था, जिसके कारण जिन तीन सिनेमा घरों में ये फिल्में चल रही थी वहां भी इस फिल्म के शोज बंद हो चुके थे। तो वहीं दोस्तों अब लॉकडाउन के बाद जब महाराष्ट्र अनलॉक होना स्टार्ट हुआ तो महाराष्ट्र में भी दो सिनेमा घरों में इस फिल्म को फिर से रिलीज किया गया। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि ग्यारह जून को इस फिल्म को महाराष्ट्र के मालेगांव में ड्राइव इन सिनेमा में, जबकि औरंगाबाद के एक सिनेमा घर में रिलीज किया गया, जहां इस फिल्म को अब रिलीज हुए एक हफ्ते का समय हो चुका है। और यदि किसी फिल्म के एक महीने के रिलीज के बाद के कलेक्शंस के हिसाब से आप देखें तो इस फिल्म ने अभी भी काफी अच्छी कमाई बॉक्स ऑफिस पे की है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म को ग्यारह जून को दो सिनेमा घरों में रिलीज किया गया और इन दो सिनेमा घरों में भी इस फिल्म के सिर्फ दो शो ही चलाए जा रहे थे, जहां इस फिल्म ने अपने पहले दिन ग्यारह जून को कमाई की थी छह हजार अट्ठारह रुपए, बारह जून को इस फिल्म ने कमाई की पांच हजार चार सौ पैंतालीस, तेरह जून को फिल्म ने कमाए छह हजार दो सौ उनतीस, चौदह जून को चार हजार चार सौ साठ, पंद्रह जून को दो हजार नौ सौ छियालीस, वहीं सोलह जून को दो हजार छह सौ दो और सत्रह जून को इस फिल्म ने कमाई की थी दो हजार चार सौ तीन रुपए। इस तरह से दोस्तों फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai ने दोबारा रिलीज होकर इन दो सिनेमा घरों से एक हफ्ते में ही कमाई कर ली थी तीस हजार दो सौ तिरतालीस रुपए। वहीं इसके साथ यदि त्रिपुरा वाले बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस को भी मिलाया जाए तो फिल्म भारत से अब तक टोटल ninety three thousand four ninety one rupees की कमाई कर चुकी है। वहीं दोस्तों आपको बताते चले कि फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai को जी फाइव और जी प्लेक्स पे भी काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था और फिल्म ने अपने पहले ही दिन two forty nine pay per view के हिसाब से फोर पॉइंट टू मिलियन से ज्यादा की व्यूअरशिप हासिल की थी और एक सौ चार करोड़ पचास लाख रुपए का कलेक्शन ओटीटी से इस फिल्म ने अपने पहले दिन हासिल किया था। तो वहीं ओवरसीज मार्केट में भी इस फिल्म को काफी अच्छा रिस्पांस मिला। तो वहीं दोस्तों रिलीज के एक महीने बाद महाराष्ट्र में जब ये फिल्म दो सिनेमा घरों में रिलीज हुई तो दोस्तों एक महीने पुरानी फिल्म होने के बावजूद भी लोग इस फिल्म को देखने अभी भी पहुंच रहे हैं, यही अपने आप में एक काफी बड़ी बात है। वहीं खबरें हैं कि जैसे जैसे कई सारे स्टेट्स अनलॉक होते जा रहे हैं और जहां जहां सरकार थिएटर्स को ओपन करने की परमिशन दे रही है वहां ये फिल्म फिर से लग सकती है। तो दोस्तों आपका फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai के इंडिया के कलेक्शन को लेकर क्या कहना है? साथ ही दोस्तों यदि रिलीज के टाइम आपके स्टेट में थिएटर्स ओपन रहते तो आप राधे फिल्म को थिएटर्स में देखने जाते या नहीं, हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दिख रहे बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि यहाँ हम आपको देते रहते हैं इसी तरह की तमाम लेटेस्ट छोटी बड़ी सारी अपडेट्स।